students welcome back our today's topic is objectives of personal guidance जो personal guidance है निज्जी अगवाई है उनों देन दे केड़े केड़े उधेश ने मीन्स क्यों दित्ती जन्दी है फर्स्ट है टू असेस्ट दा इंडिवीजूल इन अंडर्स्टेंडिंग हिंसल्फ इंडिवीजूल दी सहेता करना तान जो अपने अपनों समझ सके क्योंके कई वर जड़ा एक व्यक्ति है और आपने वारे कुछ होर सोच रहां देते लोग क उसल्फि पर्सनल प्रॉब्लम्स फिर जो पर्सनल गाइडन्स होधा मेन ओप्रॉब्लम्स एविया कि जो द और ऊसिंडिवीजूल नो उसडिव होधी नो पर्सनल प्रॉब्लम्स आ रहे है ने उनन्हान Bluetooth करना ते उनों खुद उना प्राब्लम्स दे नाल लड़न दे लिजा उनना सिल्यूशन लभण दे योग बना ओना नेक्स्ट है टू डवलप सिटेबल एटिट्यूड्स हैबिट्स और इंट्रस्ट पर्सनल गाइडन्स परवाइड करने अगला अब्जेक्टिव के उस इंडिविजूल नो असी ने ओधे जिडे शिटेबल एटिट्यूड्स ने उच ओडवेल्प करने है उधे हैबिट्स तू नो प्राइडन्स पर्सनल गाइडन्स पर्वाईडन्स परवाइड करने एक अब्जेक्टिव है होन कई वार जो है problem नहीं हो दियाने मिंज़ परसनल हों दियाने हरेक वक्ती लाइफ देवच हो दियाने बट बहुत लोग अवेर नहीं हुं दे ओ किसे होर गलनों हो यह होर इस इसको नहीं आदे रहे रहे इस करके पर्सनल प्राब्लम्स जो लाइफ देचारिया ने उना दिन आरलेटड असी इंडिविजुल नो अवेर करना टू डेवलप डेमोक्रेटिक क्वाल्टीज होने किजड़ा व्यक्तिया होदेच डेमोक्रेटिक क्वाल्टीज भी होने ज़रूरी ने असी पर्सनल गाइडेंस से द्वारा उदेच जडिया है डेमोक्रेटिक क्वाल्टीज ने उख डेवल्प कर सकते हो टू डेवलप डेवल्प डेमोक्रेटिक क्वाल्टी पर्सनल गाइडेंस से द्वारा उदेच भी है टानड डेवल्प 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 डेमोक्रेटिक क्या हो वद्य इंसान बन सके To develop good character अगला उदेश personal guidance provide करन दा कि व्यक्ति जड़ा चिरिकतर निर्मान करना ऊदा character नो वधिय अबनाना क्योंकि कई वर जड़े व्यक्ति हो कई वर नो जड़ों सही guidance नहीं मिल दी ताह। गल्त रस्ते पह जंदर जो घल्त रशते पहेँ ता हुद देख रेक्टर वदी नहीं काउंट होएगा बट जदो उन्हों पर्सनल गाइडंस परवाइड किती जन्दी है ताहूँ आडेमेटीकली जीडे ऊधे चेंजे आने शिरू हो जने ऊधे बदल जान दिया ने तु अवियर अबाउट एल्थ इस्यूस हों जो हैल्थ इस्यूस ने दिखोई भी पर्सनल प्रॉबलम है आसी डॉक्टर दे कोल जांने या था डॉक्टर सान्हों personally guidance दिन्द गड सी जओ medicine लिखधा है जो साननू treatment दिन्द गड सानने precautions करने लिखेंदा है उप कि इने साया personal problem देना लेट सानो instructions हुं दियाने यी इस करके personal guidance परवाईड करन द अगला अब्जेक्टिव की and ने प्रती अवेर करना के health issues तो तुसी की में बच सक्ते हो कि यूएंड apartments के ओइए पृफ्प्रमेशन होंडियाह थोड़ी प्रॉब्लम से नाल, हेल्थ प्रॉब्लम से नाल, ता वो भी गाइड कर सकते हैं। Next is to assist the individual in taking independent decisions. Personal guidance प्रवाइड करान दा अगला हुदेश केसी व्यक्ति नो एस योग बनानाएं, क्यो अपने जिडे decisions ने उनानों independently ले सकने योग हो जावें। क्योंकि जदों से decision देली किसे उपर depend कर देयां ता हो सकता हो सानू गल्त गाइड भी कर देबे। जदों से किस तो personal guidance ले रहे हैं, किसे भी decision देवीच, ता जरूरी नहीं होंदा के सही प्रवाइड किती जावें। बट ओधिला सानू independent होंदा मौका मिल दा है, सानू पता लाग जान दा केसी किते गलत सी ते किते सी सही। तो assist the student to plan laser time activities, परसनल guidance प्रवाइड करन दा अगला objective के जदों भी जद स्टूरेंट कोल जा किसे individual कोल फ्री टाइम होंदा है, ता उदेश हो केड़ें केड़ें activities कर सकता है, उना activities नो चूज करन देविच उदे सहेता करना। तो make a responsible citizen, अगला objective के जड़ा individual है, जड़ा student है, उनुक responsible citizen बना होना। एक जिमेवार नागरिक बना होना, जिमेवार नागरिक दियां जड़ियां duties होंदियाने, उहो personal guidance से द्वारा उनुदसियां चाह सक दियाने। Next है to develop leadership qualities, अगला उदेश के जड़ा individual है उदेश लीडरिशिप qualities पैदा करना, develop करना। Leadership means किसे नूँ lead करना, एक व्यक्ति नूँ lead करना भी हो सकता है, किसे गुरुप नूँ lead करना भी इदी विच्छे ओंदा है, तेसी ओ qualities पैदा करनी है, जिनल के उजड़ा व्यक्ति आ हो, लीडरिशिप करन्दे योग हो सके। Next is to ensure good adjustment, अगला objective कि उन्हों जड़ी चंगी होदी adjustment हाओ, उन्हों उसी ने यकीनी बना आना, ensure करना। हुण कई व्यक्ति आदा ने होंदीने, जिनली तुसी nature कहलो भी थोड़ी चिटचड़ी होंदी है, ते उ हर थांते adjust नहीं हो सकते। हार छोट-छोटी गलते उन्हों लगदा भी नहीं, एद्दा नहीं होना चाहिदा, यह ने ठीक है, यह ने ठीक है, ताव व्यक्ति कि दे भी adjust नहीं हो सकता। बट असी उन्हों पर्सनल गाइडेंस देके, उन्हों जिड़ी वधी अडजस्टमेंट होदी असी ensure कर सकते। नेक्स्ट है, टू डवलप सेल्फ डिसिप्लिन, अगला अब्जेक्टिव के जिड़ा सेल्फ डिसिप्लिन है, सवय अनुशाषी नहों विक्सित करना। पर्सनल गाइडेंस टीचर सेल्फ डिसिप्लिन देविक्स रहना सिख लेंदे। ऐसरी के नले फैमिली देविक्स जे बचा की ते बार जा रहे है, तब पेरेंट्स उनों कहके लेके जान देए, कि तू सब तो ज़्यादा शिरार्त नहीं करनी। तब चाओ दे कॉर्डिंग उथी अडजस्टमेंट कर देए। अगला अब्जेक्टिव के जड़ियां इमोशनल अडजस्टमेंट हुन दिया है, पावनात्मक तौरते समायोजिन हुन दा है, उनों करन देविक्स भी हल्प करनी अब्यक्ति भी। युएंगे बहुते कुछ परसन अद्धन है जड़ियां जड़िये के बहुत ज़्यादा इमोशनल हुन देने। वह अपनी प्रावलम की किसे होरनों भी प्रावलम दे बिच नहीं देख सकते। ती मींज कि अपना उननारी जीडी emotions हुन जाने उननारी पुरनारा control नहीं हुनदा ता personal guidance से दोरा सी उनना नो emotionally strong भी बना सक दें मींज जो emotionally adjustment हो करना सिखा सक दें Next नेक्स्ट अटो help the adolescents in making family adjustments हुन जीडी adolescence हुन देने क्योंकि generation gap हुन देकार उननारी अपने parents से नाल जीडी misunderstanding हुन दी रहन दी है इसकार को family देवच जीडी सही तरी के दी adjustment हो नहीं कर पौन दे But personal guidance दा main objective है है कि जीडी adolescence हुन देने मींज जीडी 13-18 साल तक दी उमर दी बच्चे हुन दे उनना फैमिली देविच अडजस्टमेंट करने योग भुन आना है जद उनना परसनल गाइडेंस प्रवाइड करांगे उनना उसी दसांगे कि तुसी parents से नाली हुन सारा कुछ parents सी तो अडली सब कुछ का रहने तां हो फैमिली देच अडजस्ट करने लग जानगे next है it enables students to achieve social and moral development हन परसनल गाइडेंस दा अगला अबजेक्टिव के जड़ी students ने उनना एश योग भुन आना कि हो social ते जड़ी moral development है उननु अचीव कर सकन उनु प्रापत कर सकन मिंज सोसाइटी देच वी चुवी develop हो सकन ते उनना जड़ी moral development हो भी हो सके और एक सोसाइटी देचे सर्वाइब कारन देली रहन देली एक जड़ा बच्चा है एक जड़ा individual है उननों एस तांदी जड़ी adjustment हो करन देली personal guidance दिती जा सकती है next है to enhance the adjustability अगला ओदेश के जड़ी adjustability है मिंज adjust करन दी योगता ओदे विच्वादा करना हुँ जवेक एक बच्चा है एक अली family देच अड़्जस्ट कर सकता है बटो स्कूल गया स्कूल देच अड़्जस्ट नहीं हो सकता स्कूल गया उस तो बाद community देविच गया society देविच गया ओथे भी नो adjustment दी problem आ रही है किते हो काम करन लग जान दा है ता ओथे भी उने problem आ रही है हुन से personal guidance से द्वारा सी जड़ी adjustability है means हर था समायोजन करन दी जड़ी समर्थाओ देविच वादा कर सकते है to help for setting goals हुनने के जड़ा व्यक्ति है उद्वारा अपनी life देविच कोई नो की गोल जरूर हुनदा है aim जरूर हुनदा है कि उन्हें की बंढ़ना है हुन ए गोल के वर उन्हें पता नहीं हुनदा कि मैं किस तरीके नाल set करना है ते उन्हें किस तरीके नाल achieve करना है ता परसनल गाइडेंस दे दौरा असी उधी हेल्प कर सकते हैं कि ओ गोल नुकी में सेट कर सकते हैं तो जदो से उधनल गालबत करेंगे ता सानु ओधे गोल वारे सानु क्लियर हो जगा कि ये दा अबजेक्टिव हा उदेश है तो ओधे कॉर्डिंग असी ओधी गोल सेटिंग देविच जड़ी हेल्प हो कर सकते हैं नेक्स्ट एटो इंप्रूविंग एफिशेंसी एफिशेंसी मींद योगता किसे भी इंडिविजुल देडी योगता है ओनों इंप्रूव करना भी पर्सनल गाइडेंस दा एक अबजेक्टिव है क्योंकि हरे एक व्यक्ति देविच एफिशेंसी हुन दिया किसे भी कामनों करन दी, किसे भी चीजनों सिखन दी ते उनों पर्सनल गाइडेंस से दोरा इंप्रूव किता जा सकते क्योंकि कई वार व्यक्ति जड़ अपनी एफिशेंसी नों सही तरीके नाल सही था देव पर यूज नहीं कर पौन दा इसलिए उनों पर्सनल गाइडेंस दी जुरूद पहन दिया तो help them to participate in social activities उन कई ऐस्तरा दे हुन दे ने individual कहलो पामे student कहलो कि ओहो जो social activities हुन दिया उदे विच पार्टिसपेट नहीं कर दे पामे यह कहलो भी शाही हुन दे ने जाए कहलो भी ओ corporate नहीं कर सकते कि दूसरे नों कोई भी problem लगा लो बट पर्सनल गाइडेंस से द्वारा सी उननों इना जेडिया social activities ने उननरी importance दासके उननर जो participate करन दे ली motivate कर सकते हुन next है to make a right start in school उन जदों बच्चे ने पहली बार school स्टार्ट करना है ता उस ताइम भी उन्हों पर्सनल गाइडेंस सी जूर्थ पें दिया पामे बच्चा छोटी class लगया ता देखो उनों भी parents personal guidance दे के पेश दे भी बैटे तुसे उन्हों थे किसना लड़ना नहीं है ना अपने friends ना चीज़ शेयर करनी है अपने मैम नों तुसी good morning बोलना है पामे बच्चा उस तुसी जाके पढ़ना है फिर बच्चा जो उन्हों बड़ा हुए जन्द है फिर भी उन्हों जेड़ी गाइडेंस सी स्कूल ना रिलेटेड हो parents बलो personally दित्ती ही जन्दी है पामे बच्चा उस तो बाद 6th class वी चिना में स्कूल दो चिला गरे है पामे प्लस वंदे विच लाग रहे है पामें college जा रहे है बट जेड़ी personal guidance सा उन्हों जेदों भी हो अपनी education स्टार्ट कर दा है उन्हों लिट्र दित्ती जान्दी मिन्स पर्सनल गाइडेंस समय इन objective के जड़े बच्चे ने school हो कि में स्टार्ट करना है उन्हों योग बनाना ह dear students AC objectives of personal guidance thanks for watching